दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही खास आयुर्वेदिक औषधि अजाश्वगंधादि लेहम के बारे में विस्तार से जानकारी देने वाला हूँ। शारीरिक बल, शक्ति और पौरुषत्व में वृद्धि करने के साथ साथ यह औषधि शरीर की सप्त धातुओं को पुष्ट करने का कार्य करती है और मानसिक तौर पर भी इसका प्रयोग अत्यंत ही विशेष लाभदायक रहता है। अब आप में से बहुत सारे लोग सोचेंगे कि इस प्रकार के शारीरिक बल और शक्ति में, पौरुषत्व में वृद्धि करने के उद्देश्य से बहुत से नुस्खे मैं आपको समय-समय पर बताता रहता हूं, तो ऐसा इस औषधि में क्या विशेष है, तो चलिए जानते हैं विस्तार के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अजाश्वगंधादि लेहम्, इस औषधि में किसी भी प्रकार की भस्म या रस औषधि का प्रयोग नहीं किया गया है, परंतु इसके पश्चात भी यह औषधि रस औषधियों के समान ही अत्यंत ही शीघ्र और अत्यंत ही प्रभावशाली लाभ दर्शाती है। चलिए सबसे पहले इस औषधि के घटक द्रव्यों के विषय में बात कर लेते हैं, क्योंकि इस औषधि के घटक द्रव्य ही इसे अन्य औषधियों से विशेष बनाते हैं। तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। इस औषधि के प्रमुख घटक द्रव्य हैं अश्वगंधा, कोच बीज, लौंग, नागकेसर, सालम मिश्री, दालचीनी, मुलेठी, जायफल और जावित्री। साथ ही साथ इस औषधि में अजा मिश्रसम का भी प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इसका मतलब है कि इस औषधि के अंदर अजा अर्थात बकरे के मांस के रस का प्रयोग किया जाता है। अभी थोड़ा और रुकिए, आपको हैरान कर देने के लिए इस औषधि में काफी कुछ बाकी है। इसी के साथ इस औषधि में बराबर मात्रा में, जी हाँ बराबर मात्रा में शहद और घी का प्रयोग किया जाता है। क्यों किया जाता है, क्या ये प्रयोग सही है या गलत है, इसके विषय में मैं आपको इस औषधि की संपूर्ण जानकारी देने के पश्चात बताऊंगा। साथ ही साथ इस औषधि का सबसे प्रमुख घटक द्रव्य है मिश्री। इन सभी घटक द्रव्यों का प्रयोग करने के चलते यह औषधि विशेष तौर पर अपने शारीरिक बल, शक्ति में वृद्धि करने की इच्छा रखने वाले लोगों के लिए बहुत ही उत्तम औषधि है। बहुत ही शीघ्र उन्हें लाभ दिखाई देता है। साथ ही साथ पौरुषत्व में भी वृद्धि करने का यह कार्य अद्भुत रूप से करती है। विशेष तौर पर वीर्य में शुक्राणु की संख्या का कम हो जाना या उनकी गुणवत्ता का कम हो जाना जैसी समस्याओं में इसका प्रमुख रूप से प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा पुरुषों के जननांगों की कमजोरी के चलते उत्पन्न ध्वज भंग या शीघ्र पतन की अवस्था, दोनों ही अवस्थाओं में इसका काफी अच्छा लाभ दिखाई देता है। साथ ही साथ तंत्रिका तंत्र अर्थात नर्वस सिस्टम में आई कमजोरी को भी दूर करने के लिए यह औषधि विशेष लाभदायी है। नसों की कमजोरी को दूर करने के लिए इसका प्रयोग बहुत ही लाभदायक, शीघ्र प्रभावी होता है। इसी कारण इसका प्रयोग लकवा, अधरंग, मांसपेशियों में आई कमजोरी या गर्दन और कमर दर्द की अवस्थाओं में भी किया जाता है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि केवल पुरुषों में ही इसका प्रयोग लाभदायक परिणाम देने वाला रहता है, बल्कि महिलाओं की विभिन्न समस्याओं में भी इसका प्रयोग सामान्यतः किया जाता है। चलिए अब आपको इस औषधि को प्रयोग करने की विधि और मात्रा के बारे में थोड़ा सा बतला देते हैं, परंतु उससे पहले मैं आपको सावधानियों के बारे में अवगत करवा देना चाहूँगा, क्योंकि यह औषधि अत्यंत ही विशेष औषधि है और यह हर किसी के लिए नहीं बनी है। जी हाँ दोस्तों, अजाश्वगंधादि लेहम् काफ़ी गरिष्ठ औषधि है। इसके प्रयोग से पाचन तंत्र संबंधी विभिन्न समस्याएं उत्पन्न हो सकती है अगर इसका अधिक मात्रा में प्रयोग किया जाए तो। विशेष तौर पर आईबीएस की समस्या से पीड़ित रोगी को इसका प्रयोग कदापि नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ कब्ज की समस्या को यह उत्पन्न कर सकती है और पाचन तंत्र पर अतिरिक्त दबाव उत्पन्न करने के अपने अवगुण के चलते इस औषधि का प्रयोग केवल वही लोग कर सकते हैं जो काफ़ी शारीरिक परिश्रम करते हैं, साथ ही साथ उनका पाचन तंत्र सुचारू रूप से गरिष्ठ चीज़ों का पाचन अच्छे प्रकार से कर पाता है। और रही बात मात्रा और विधि की, तो इस औषधि का प्रयोग भोजन के पश्चात हल्के गुनगुने पानी के साथ अपने पाचन तंत्र का बलाबल देखते हुए दिन में एक से दो बार करना चाहिए। विशेष तौर पर सर्दी के मौसम में इसका प्रयोग विशेष लाभदायी रहता है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आखिर शहद और घी जो इस औषधि में बराबर मात्रा में प्रयोग किया गया है, क्या ऐसा करना सही है, क्या इसके कोई दुष्प्रभाव हो सकते हैं? दोस्तों, शहद और घी मात्रा विरुद्ध आहार अवश्य है, अर्थात समान मात्रा में इन्हें प्रयोग करना नहीं चाहिए ऐसा आयुर्वेद में कहा गया है, पर यह बाध्यता केवल वहीं तक सीमित रहती है जब मात्र इन दो चीज़ों का प्रयोग किया जाता है। पर जैसा मैंने आपको बताया, इस औषधि में शहद और घी के साथ अन्य ऐसी बहुत सी औषधियों का सम्मिलन किया गया है जो शहद को पाचन करने में सहायता करती है, जिसके कारण आम विष नहीं उत्पन्न होता है। और दरअसल शहद और घी जब समान मात्रा में प्रयोग किया जाता है तो आम विष के उत्पन्न होने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है और इसी कारण इन्हें समान मात्रा में प्रयोग करने की मनाही की जाती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।